आजकल कोई भी वैरायटी देख लो, पहले की तुलना में सबसे ज़्यादा उपज आपको मिलती है। इसका मतलब समझ रहे हो कि ज़्यादा उपज देने के लिए आपके वैरायटी के अंदर ज़्यादा नाजुकपन लाया गया है, जिससे ज़्यादा ग्रोथ हो। ज़्यादा ग्रोथ यानी कि ज़्यादा नाजुकपन होता है। यही सूत्र आजकल के नई वैरायटी के अंदर इस्तेमाल किया गया है। उन्होंने उनका काम तो कर दिया, आपको ज़्यादा प्रोडक्शन वाली वैरायटी चाहिए थी तो उन्होंने वो बनाकर आपको दे दी। लेकिन एक और बड़ी समस्या यहाँ पे उत्पन्न हो जाती है कि ज़्यादा नाजुकपन यानी कि ज़्यादा कीटकों का, ज़्यादा रोगों का और ज़्यादा वायरस का अटैक होता है। तो यही पे ज़रूरत पड़ती है हमारे, हमें तो दोनों चीज़ें चाहिए। एक तो हमें ज़्यादा प्रोडक्शन भी चाहिए और साथ ही साथ पत्तियों को नाजुकपन भी नहीं चाहिए। तो इसीलिए आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि पत्तियों के अंदर एक ही स्प्रे के अंदर आप पत्तियों को रब कैसे बना सकते हो, जिससे आपका प्रोडक्शन भी अच्छा मिले और आपके पत्तियों के ऊपर कोई रोग, कीटक या फिर वायरस का अटैक ना हो। तो आपको यहाँ पे एक बात संभल कर रहना है कि आपके आजकल की जो भी वैरायटीज होती है ना, वो पहले से ही नाजुक होकर उनका जो भी एक ग्रोथ का जो सिस्टम होता है वो बहुत ही तगड़ा वाला है, विगरस वाली वैरायटी होती है जिसके अंदर ज़्यादा विगर होती है, ज़्यादा बढ़ने की क्षमता होती है। तो ऐसी सिचुएशन में आपने Tonic का इस्तेमाल कर दिया तो और भी ज़्यादा ग्रोथ होकर और भी ज़्यादा नाजुकपन आकर आपके लेने के देने पड़ सकते हैं। तो आज का यह वीडियो बहुत ही ध्यान से वो सुन लेना, सिर्फ कॉम्बिनेशन देखकर सिर्फ उसको डालने से कोई महत्व नहीं है, क्योंकि उसका लॉजिक भी पता होना चाहिए। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक मिल जाता था और भी ज़्यादा मज़ा आ जाता, जिससे मोटिवेशन मिलता है यार, बाकी कुछ नहीं। तो चले एक ही स्प्रे के अंदर हमें पत्तियां रब करने वाला कॉम्बिनेशन इस्तेमाल करना है। इसके अंदर आपको जो भी हम चीजें बताने वाले हैं, अभी देखो आपकी फसल है, आपकी फसल के अंदर आपको यहाँ पे एक बात देखना है कि आपकी पत्तियों को रब करना है, मतलब क्या करना है। अभी देखो आपके फसल के अंदर अगर नाइट्रोजन ज्यादा है, विगर ज्यादा है, तो यहाँ पे पत्तियों में नाजुकपन भी ज्यादा होगा। और ये जो नाजुकपन को निकालने के लिए यानी कि मजबूत बनाने के लिए हमें नाइट्रोजन को कम करना होगा। तो नाइट्रोजन को कम करना होगा मतलब क्या है, इसके अंदर फास्फोरस की लेवल बढ़ानी होगी। जो भी चीजें करने वाले हैं वो हम कॉम्बिनेशन के अंदर आपको ठीक से बताने ही वाले हैं। तो आपको पहला तो लॉजिक समझ लो कि यार हम ऐसी चीज करने वाले हैं कि इस फसल के अंदर जो एकदम तेजी से ग्रोथ हो रही है सडनली यानी कि अचानक से, तो उसको धीरे धीरे करके अगर बढ़ाएंगे, उसको एकदम उसके हिसाब से अगर अच्छे से लेंगे तो और भी अच्छा प्रोडक्शन भी मिलेगा और आपकी फसल के अंदर रोग, कीटक और वायरस की संभावना नहीं होगी। तो उसके लिए हम क्या करने वाले, इस ग्रोथ को थोड़ा सा दबाने वाले। अगर आपकी विगरस वाली वैरायटी के अंदर आपने ऐसा ही कुछ जुगाड़ पहले से ही लगा लिया है, अपनी आपकी पत्तियां पहले से ही रफ है, तो इस कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल आपको कब करना है ये बात समझ लो, फिर कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करोगे तो ज्यादा फायदा मिलेगा। तो जब आपकी वैरायटी या फिर आपकी फसल बहुत तेजी से बढ़ रही है, पत्तियों के अंदर इतना पतलापन नाजुकपन है कि आप, आपको पता है कि यार कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाली है, तो वो गड़बड़ होने से पहले यानी कि समझ लो कि ऐसी सिचुएशन है, आपकी फसल तो बहुत अच्छी बढ़ रही है, अपने Tonic डालकर तो उसको बहुत अच्छा ग्रोथ तो कर लिया है, लेकिन कल परसों बारिश भी होने वाली है और आपको पता है कि यार बारिश के बाद क्या हाल होते हैं, यही बिफोर और आफ्टर में बहुत ही नज़ारा अलग अलग हो जाता है। तो आपको यहाँ पे एक बात करनी है कि इन पत्तियों को बारिश से पहले रब कर लेना है। तो रब कैसे कर लेना है और क्यों करना है ये अभी आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि क्यों करना है ये तो पता चल गया, अभी कैसे करना है ये बता देता हूँ। तो क्यों करना है, फसल को मजबूत करने के लिए, पत्तियों के अंदर कोई भी रोग वगैरह ना आने के लिए। तो चले आज के इस कॉम्बिनेशन की शुरुआत कर लेते हैं। तो अगर आपके पास अवेलेबल है फॉस्फोरिक एसिड, तो आप फॉस्फोरिक एसिड से पीएच करके भी एक इन पत्तियों को मजबूत और रब बना सकते हो, वो भी अच्छा तरीका है। लेकिन मैंने पिछला वाला कॉम्बिनेशन बताया था, बहुत सारी जगह पे फॉस्फोरिक एसिड अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं आज के इस कॉम्बिनेशन में फॉस्फोरिक एसिड की जगह दूसरी बातें बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम fungicide के तौर पर यहाँ पे इस कॉम्बिनेशन के अंदर लेने वाले हैं Roko, जिसके अंदर आता है Thiophenate methyl, जो कि आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, हमें कोई भी लेना देना नहीं है एक कंपनी से, आप किसी भी कंपनी का अल्टरनेटिव ले सकते हो, लेकिन आपको Thiophenate methyl लेना है, ये बात आपको याद रखना है। इसी के साथ साथ हम लेने वाले Cuman l, जिसके अंदर आपका आता है Ziram. तो अभी कुछ किसान कहेंगे यार हमारे एरिया में तो Cuman l भी नहीं मिलता, तो क्या हम जेड अठहत्तर का इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जी आप बिल्कुल इस Cuman l की जगह जेड अठहत्तर का बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपके फसल के अंदर अगर फ्लावरिंग स्टेज ना हो तो ही आप जेड अठहत्तर का इस्तेमाल कर सकते हो। यह जो कॉम्बिनेशन मैं बता रहा हूँ, ये फ्लावरिंग स्टेज हो या फिर कोई भी स्टेज हो, सभी अवस्था में चलने वाला कॉम्बिनेशन मैंने बनाया है। अगर आपके एरिया में अगर जेड अठहत्तर ही मिलता है, Cuman l नहीं मिलता है, तो आपको ये कॉम्बिनेशन फ्लावरिंग के अंदर नहीं डालना है, इतना ध्यान में रखना है। तो Roko लेने वाले हम, Cuman l लेने वाले, Cuman l के अंदर आता है आपका Ziram. Ziram आप भी आप किसी और कंपनी का भी ले सकते हो, ऐसा नहीं कि आपको Cuman l के नाम से ही लेना है, तो आप किसी भी कंपनी का Cuman l ले सकते हो। इसके साथ साथ हम एनपीके के तौर पर यहाँ पे आप बारह इकसठ भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर तेरह चालीस तेरह का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे फिर भी हम यहाँ पे लेने वाले तेरह चालीस तेरह, तो तेरह चालीस तेरह का इस्तेमाल करेंगे जिसमें फास्फोरस ज़्यादा है, बारह इकसठ के अंदर भी फास्फोरस ज़्यादा है, नाइट्रोजन फास्फोरस आपको पता है, फास्फोरस नाइट्रोजन को दबा देगा और पत्तियां रफ हो जाएगी। तो सिर्फ एक चीज से नहीं होगा, ये सभी चीजों से होता है, इन सब का एकत्रित कार्य बहुत ही अच्छा तरीके से हो जाता है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज आपको लगने वाली है जो कि आपको डालनी पड़ेगी, जो कि है आपका Silicon.
Silicon पत्तियां रब करने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। 50 प्रतिशत से ऊपर वाला पाउडर फार्मूलेशन वाला Silicon आप किसी भी कंपनी का ले, हमें कोई लेन देन नहीं है, हर एक कंपनी का अच्छा आता है। सिर्फ 50 प्रतिशत से ऊपर वाला होना चाहिए और पाउडर फार्मूलेशन वाला होना चाहिए। ये जो आपका Silicon है ये भी आपकी पत्तियों को रब बनाता है। तो एक ही कॉम्बिनेशन के अंदर अगर आपको ये पत्तियां रब बनानी है तो इसी के लिए हमने ये कॉम्बिनेशन बनाया है जिसके अंदर हमने Silicon भी डाला है। तो चलिए अभी डोज देख लेते हैं। तो 200 लीटर पानी के लिए आप दो Roko ले सकते हो 200 ग्राम, Cuman l ले सकते हो आप 500 एम एल, तेरह चालीस तेरह ले सकते हो आप 500 ग्राम। साथ ही में आप Silicon पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो 200 लीटर पानी के लिए 500 ग्राम। तो इसी तरीके से अगर आप 20 लीटर पानी के लिए यह डोज लेना चाहते हो तो Roko ले सकते हो आप 20 ग्राम, साथ ही साथ Cuman l ले सकते हो आप 50 एम एल, साथ ही साथ तेरह चालीस तेरह ले, लेना चाहते हो तो वो ले सकते हो आप 50 ग्राम, और साथ ही साथ Silicon पाउडर लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो 50 ग्राम। तो इस तरीके से आपको इसके अंदर कोई स्टिकर का इस्तेमाल नहीं करना है, कोई insecticide डालना चाहते हो तो भी वो मत डालिएगा, क्योंकि ये बहुत ही सप्रेस मतलब दबाने वाला कॉम्बिनेशन है, कुछ गलती कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए जितना कॉम्बिनेशन के अंदर बताए उतना ही इस्तेमाल करें, बेवजह कुछ फॉस्फोरिक एसिड, साइट्रिक एसिड इसके अंदर ना मिलाए। जितने चार प्रोडक्ट बताए तो चार ही प्रोडक्ट डालो, ज़्यादा डालोगे कुछ नुकसान हो जाएगा तो आपका ही होगा। तो इसलिए मैं इतना बता रहा हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इतनी मेहनत है, स्पॉन्सरशिप भी नहीं है, तो इसके लिए शेयर भी बनता है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।